गुड इवनिंग स्टुडेंट्स, मैं हाजर हूँ आपकी खिदमत में और हम पूरी डिटेल में बात करेंगे जो मॉर्निंग में जो आइल्स का अज एक्जाम था 15 अक्टूबर को उसका प्रॉपर रिव्यू मैं लेके आया हूँ तो जैसे कि हम लिस्निंग की बात करते हैं तो लिस्निंग में जो पहला सेक्शन था जनरली आपको पता कि उसमें वान वर्ड ब्लैंक्स आती हैं लेकिन इस बार थोड़ा सोने पैटर्न चेंज किया लेकिन लिस्निंग डिफिकल्ट बिल्कुल भी नहीं थी इजी थी और नो 3rd section में MCQ थे और 4th section में 1-word blanks थी यह लेकिन उसके साथ उन्होंने तीन या 4 उसके साथ भी MCQ थे सो मतलब लिस्निंग का जो लेवल था वो मिक्स अप था कुछ स्टुरेंस को डिफिकल्ट लग रहा था लेकिन यह डिफिकल्ट नहीं था इजी ही था तो अगर हम रीडिंग की बात करते हैं तो रीडिंग का लेवल इजी मॉडरेट था वो भी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था मैंने जैसे पहले प्रडिक्ट किया था वो कि लिस्ट ओफ हैडिंग आने के काफी ज़्यादा चांसिस हैं तो पैसेज के नाम भी आप देख सकते हो जो पहला पैसेज उसका नाम था इंपॉर्टेंस ऑफ पार्क्स और उसमें जो क्वेस्टेंस आये थे वो तीन टाइप के आये थे जनरली दो टाइप के आते हैं लिस्ट ओफ हैडिंग थे उसके साथ रूफ फाल्स नाट गिवन थे और राइटर्स के ओपीन एक एम सी क्यू था लास्ट में एक या दो थे एम सो विच पैरग्राफ कंटेंस फॉलिंग इंफर्माल इंफर्मेशन वाले क्वेशन थे उसके साथ कुछ ट्रू फाल्स थे और एक या दो एम सी क्यू थे और जो तीसरे वाला पैसेज है आज हाव टू क्लीन दा बीच तो हाव टू क्लीन दा बीच में इस भी जो पैसे था उसमें से तीन टाइप के कॉशन्स आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे यस नो नौड गिवन थे एम सी क्यू थे और उसके साथ कुछ ब्लैंक्स थी ब्लैंक्स कफी जदा ठिकी थी और यह हमारा रीडिंग का पैटरन थ सारा जो आज स्टूरेंस ने एक्सपीरियंस किया उनके एक्सपीरियंस से उनने जो बताया तो रीडिंग और लिसनिंग के आंसर जो है वो मैं पोस्ट नहीं कर रहा हूं क्योंकि वो ज़्यादा तर स्टूरेंस गलत होते हैं कोई कोई भी स्टूरेंस अपने हिसाब से आं परांसर सही ही होगा आप पैनिक हो जाते हैं यूट्यूब को परांसर्स देखके तो दीखिए जो सेकिंड पैसेज आया वो मैंने आपको पहले जैसे के देख सकते हो कि वह ज्यादतर पैसेज काफी सारे रिपीट हो रहे हैं तो अगर आपको भी ऐसा मेटीरियल चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आपको जो भी मेटीरियल चाहिए आपको रीडिंग का पीडियेफ चाहिए या आपको राइटिंग में थोड़ी बहुत हैल्प चाहिए तो आप मेरे को कॉंटेक्ट कर सकते हो वोट्साप का नंबर आपको दिख रहा है देख सकते ओनलाइन यूट्यूब पे आके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और अगर हम बात करते हैं राइटिंग की तो राइटिंग देखिया आज गल थोड़ा से नो ट्रेंड चेंज कर दिया है राइटिंग में दो बलब कुछ जगा पे क्वेस्चन अलग आता ह है अगर हम राइटिंग टास्क बन की बात करें तो पाई चाट आया था और टास्क टू में फ्रेंड जो स्टेट्मेंट थी वोड़ी सम पीपल थिंग दाइट एग्री और डिसेग्री तो जैसे मैंने प्रेट्ट किया था अग्री डिसेग्री डिसकेशन इसके काफी ज़ और आप चेक कर सकते हो प्रडिक्शन में जाके और जो कुछ जगह पे उन्होंने थोड़ा सा टॉपिक चेंज किया था था इंक्रीज इन प्रोड़क्शन आफ कंजूमर गूड्स रिजल्ट इंडेमेज तो दे नैच्रल इन्वारमेंट वाट इस प्रॉब्लम तो अगर म इसा सोचते हैं कि यह पैसा human population पर खर्च होना चाहिए तो इसके साथ आप किस हद तक अगरी कर इसका जो थीसी स्टेटमेंट है लकिन अगर आप उन साइड रहते हो तो आपकी जो पॉजिशन होती यह ओव काफी ज़्यादा क्लियर एक और पॉजिशनिंग के मा algs होते हैं रैइटिंग में अगर आपको रोडिनमेंग में है तो आप टरे को वर्ट्टस अप कर सकते हो तो दूसरे वाला चलपिक था व यह इनकी production बहुत ज्यादा हो रही है और इसकी वज़ा से हमारा natural environment खराब हो रहा है जैसे कि consumer goods की बात करें तो plastic made things बहुत ज्यादा हम use करते हैं और आपको भी पता है कि वो plastic जो है वो non biogradable होता है तो इसकी वज़ा से natural environment खराब होता है तो इसकी reasons बताने थे और इसको हम कैसे control कर सकते हैं तो यह था आज का जो morning slot का जो exam हुआ था उसका complete मैंने आपको review जो है वो दे दिया है answers मैंने इसमें नहीं बताए हैं क्योंकि answers students जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ज्यादातर answers जो हैं वो गलत ही होते हैं तो प्लीज चैनल को subscribe कर लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को subscribe कर लिजे वीडियो को like कर दीजे शेर कर दीजे ताकि आने वाली वीडियो की notification आपको मिलते रहे हैं thank you so much